This video is sponsored by eLearnMarket.com। जितने भी स्टूडेंट IGNOU में न्यू एडमिशन लेने वाले हैं या एडमिशन ले चुके हैं, उन सभी स्टूडेंट के लिए AH Helpline चैनल और eLearnMarket.com ने कोलैबोरेशन किया है और आप सभी स्टूडेंट को Advance Excel का course with certificate free of cost में प्रोवाइड किया जा रहा है। इस कोर्स में इनरोल करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक के ऊपर क्लिक करना होगा। पेमेंट पेज पे एक Coupon Code यूज करना होगा जो है AH100। जैसे ही आप लोग AH100 Coupon Code को यूज करते हो तो आप लोग इस कोर्स में फ्री में इनरोल कर सकते हो और इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद से आपको eLearnMarket.com की तरफ से एक सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा जो कि प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों सेक्टर में ही आपको काम आ सकता है। तो आप लोग इस कोर्स में डेफिनेटली इनरोल करें, सभी चीज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में हम लोग कुछ बहुत महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे जो IGNOU के तरफ से और IGNOU के Different Regional Centre की तरफ से रिलीज की गई है, जिसके बारे में आप लोग को जानना जरूरी है। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। सबसे पहले IGNOU की तरफ से आज ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया Official Website पे, जिसमें बताया गया कि रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर, रीजनल सेंटर जितने भी ऑफिसेस हैं सभी 19 अप्रैल और 20 अप्रैल यानी कि आज और कल बंद रहेंगे। अब अगर रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर अगर आपका बंद रहे, रीजनल सेंटर बंद रहे, तो क्या-क्या सर्विसेज के ऊपर इफेक्ट पड़ सकता है। सबसे पहले जो आप लोग ने फोटोकॉपी ऑफ आंसर शीट के लिए अप्लाई किया था, तो फोटोकॉपी ऑफ आंसर शीट इस बार मिलने में टाइम लग सकता है। जो आप लोग का रिजल्ट है, रिजल्ट फरवरी एग्जाम जो हुआ था उसका रिजल्ट डिक्लेयर होने में थोड़ा सा और डिले हो सकता है। जो आप लोगों ने रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया था या रीचेकिंग के लिए अप्लाई किया था उसका रिजल्ट डिक्लेयर होने में टाइम लगेगा, क्योंकि जो आप लोग का नॉर्मल पेपर चेकिंग होता है या रीचेकिंग होता है या फोटोकॉपी ऑफ आंसर शीट भेजी जाती है, सभी रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर से ही भेजा जाता है। अब अगर रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर का ही सर्विस इफेक्ट होगा, वही बंद होगा, तो जाहिर सी बात है ये सभी चीजों में डिले होगा ही। और ये तो अभी प्रिवेंटिव मेजर लेके सिर्फ 19 अप्रैल और 20 अप्रैल को बंद किया गया है, लेकिन सिचुएशन अगर खराब हुआ तो इसको फर्दर भी बंद किया जाएगा। जितने भी रीजनल सेंटर हैं, ऑफिसेस हैं, School हैं, जितने रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर है, सभी को बंद किया जा सकता है डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन। तो जाहिर सी बात है ये सभी चीजों में डिले होगा। प्लस जितने भी अदर सर्विसेज है उसके ऊपर भी इफेक्ट पड़ेगा, जैसे एमपीडीडी डिपार्टमेंट जहां से आप लोग को बुक्स डिलीवर किए जाते हैं, तो वहां पे अभी 50% ही वर्कफोर्स काम कर रहा है, तो जो बुक्स ऑलरेडी आप लोग को इतना लेट से डिलीवर किया गया और भी थोड़ा सा डिले हो सकता है। होप कि ये सारा सिचुएशन जल्द से जल्द ठीक हो जाए ताकि फिर से हम लोग नॉर्मल हालात में आए, क्योंकि ये सभी सिचुएशन को देखकर बहुत खराब लग रहा है कि फिर से हम लोग पुराने वही पिछले साल में जिस तरीका सिचुएशन है उसी तरीका को, उसी तरह का सिचुएशन हम लोग झेल रहे हैं और फिर से वही सिचुएशन इवन उससे बद से बदतर हालात देखने को मिल रहे हैं। होपफुली जल्द से जल्द ये सारा चीज ठीक हो ताकि सभी चीज नॉर्मल वे में हो। और ये सब जब भी होता है ना तो सबसे ज्यादा स्टूडेंट के ऊपर ही इफेक्ट पड़ता है। जो लोग प्रीवियस ईयर में जब कोविड का सिचुएशन स्टार्ट हुआ था तो झेले थे, वो लोग बेहतर जानते होंगे। खैर ये तो एक नोटिस रिलीज किया गया था, तो अभी आ, कुछ दिनों तक रीजनल सेंटर और इवैल्यूएशन सेंटर, ऑफिस, School सब कुछ बंद रहेंगे, ठीक है। उसके अलावा जो IGNOU में टीचिंग के पोस्ट के लिए इंटरव्यू होने वाला था असिस्टेंट प्रोफेसर का, इकोनॉमिक्स, लाइफ साइंस और इंग्लिश के लिए, तो उसका इंटरव्यू को भी अभी फिलहाल के लिए पोस्टपोन कर दिया गया है, जो 20 अप्रैल, 22 अप्रैल और 23 अप्रैल को होने वाला था, और वो फर्दर टिल फर्दर ऑर्डर के लिए अभी पोस्टपोन कर दिया गया। कब डेट दिया जाएगा उसके बारे में अभी कुछ पता नहीं है, जब सिचुएशन नॉर्मल होगा तब दिया जाएगा। तो ये एक नोटिस रिलीज किया गया था। उसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस है Assignment Submission को लेकर। देखो जैसा कि मैंने आज भी आप लोग को बताया था Assignment Submission की गाइडलाइंस अब रिलीज की जाएगी Different Regional Centre की तरफ से। आप लोग बस चैनल के साथ बने रहिएगा, अभी हर एक चीज बंद रहेगा तो आप लोग को यहां से चैनल के माध्यम से हर एक चीज की इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलता रहेगा, ठीक है। इसलिए आप लोग चैनल को पहली फुर्सत में सब्सक्राइब कर लो ताकि सभी इन्फॉर्मेशन आप लोग को टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो जितने भी स्टूडेंट Aligarh Regional Centre से बिलोंग करते हैं वो गूगल फॉर्म से अपना Assignment सबमिट कर सकते हैं। ऑफलाइन असाइनमेंट अभी मत करना क्योंकि ज्यादातर Study Centre हैं अभी क्लोज हो गए हैं because of the COVID nineteen situation, ठीक है। उसके बाद से Darbhanga Regional Centre की तरफ से Assignment Submission करने के लिए फाइनली गाइडलाइंस रिलीज कर दिया गया है। हालांकि इन्होंने पहले ऑफलाइन ही Assignment Submission लेने का फैसला किया था, लेकिन कोविड नाइनटीन का सिचुएशन ऐसा बढ़ा कि इन्होंने भी ऑनलाइन Assignment Submission करने के लिए गाइडलाइंस रिलीज कर दिया। और जैसा कि मैंने आप लोग को आज वीडियो के माध्यम से बताया भी था कि IGNOU के हेडक्वार्टर की तरफ से सभी रीजनल सेंटर को बोला गया है कि आप ऑनलाइन Assignment Submission लेने की फैसिलिटी को जल्द से जल्द स्टार्ट करें। तो जितने भी रीजनल सेंटर हैं जिन्होंने अभी तक गाइडलाइंस रिलीज नहीं किया है वो सब गाइडलाइंस रिलीज करने वाले हैं। जैसे Kolkata Regional Centre अभी गाइडलाइंस रिलीज करने वाले हैं, Patna Regional Centre guidelines release करेंगे, करनाल, नोएडा, चंडीगढ़ सभी की तरफ से ऑनलाइन Assignment Submission करने के लिए गाइडलाइंस रिलीज की जाएगी। बाकी अदर जितने भी रीजनल सेंटर हैं सबका नाम तो मैंने नहीं लिया, 56 रीजनल सेंटर सभी की तरफ से आप लोग को ऑनलाइन Assignment Submission करने की फैसिलिटी स्टार्ट की जाएगी। तो कोई टेंशन की जरूरत नहीं है, आप लोग आराम से थर्टी फर्स्ट मई तक असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। अभी तो तीस अप्रैल तक रखा गया है, लेकिन वो फर्दर एक्सटेंड किया जाएगा, कोई टेंशन की जरूरत नहीं है। अभी के लिए फिलहाल ये दो रीजनल सेंटर की तरफ से आज गाइडलाइंस रिलीज किया गया, Aligarh Regional Centre और Darbhanga Regional Centre. लेकिन Darbhanga Regional Centre के जिस भी ऑफिसर ने ये गाइडलाइंस रिलीज किया है, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि उन्होंने क्या सोच के ये इंस्ट्रक्शन में फाइव नंबर पॉइंट में ये चीज ऐड किया है कि maximum size of the PDF file is less than one MB. I mean how is it possible? कोई भी पीडीएफ फाइल का साइज इन्होंने बोला कि वन एमबी से नीचे करके उसके बाद से अपडेट करना चाहिए, जो कि पॉसिबल है ही नहीं है। जितने भी रीजनल सेंटर हैं सभी ने मैक्सिमम साइज को हंड्रेड एमबी रखा है, क्योंकि प्रीवियस सेशन में यही साइज को सभी रीजनल सेंटर ने दस एमबी रखा था, तो बहुत मुश्किल हुआ था स्टूडेंट को। ज्यादातर ही अगर स्टूडेंट अगर स्कैन करेंगे, पीडीएफ फाइल बनाएंगे, अगर बीस से पच्चीस पेजेस होता है आपका असाइनमेंट, तो उसको अगर आप पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट करोगे तो उसका साइज कम से कम बारह तेरह एमबी हो जाता है। उसको कंप्रेस करके दस एमबी में करने में ही मुश्किल हो जा रहा था, और अभी इन्होंने डायरेक्ट वन एमबी कर दिया। अरे वन एमबी में अगर कंप्रेस करेंगे ना तो मैग्नीफाइंग ग्लास से भी चेक नहीं कर पाएंगे, और बाद में यही लोग बोलेंगे कि आपका स्कैन सही से नहीं है या आपने स्कैन गलत तरीके से किया इसलिए हम लोग चेक नहीं कर पा रहे। अरे कम से कम अपना इंस्ट्रक्शन तो देखो, वन एमबी में पॉसिबल है क्या? मैं डेफिनेटली खुद से भी RC Darbhanga को मेल करूंगा कि इस गाइडलाइंस को चेंज किया जाए और जनरल इंस्ट्रक्शन में ये जो बोला गया है कि वन एमबी मैक्सिमम साइज होना चाहिए उसको दस एमबी से ऊपर किया जाए, क्योंकि ये पॉसिबल ही नहीं है। प्रीवियस दस एमबी में इतना दिक्कत हुआ था तो अभी वन एमबी में तो एकदम हो ही नहीं सकता, पूरा पेज का क्वालिटी ही खराब हो जाएगा, कोई टीचर चेक ही नहीं कर पाएंगे। खैर, तो ये है Darbhanga Regional Centre की तरफ से गाइडलाइन जिसमें बताया गया है कि आपको अपना IGNOU का I card attach करना होगा और ये एनेक्सर वन जिसमें सारा डिटेल आपका लिखा रहता है, आपका नेम, आपका एनरोलमेंट और प्रोग्राम कोड, कोर्स कोड, ये सभी चीज अटैच होगा। उसके बाद से आपको असाइनमेंट का क्वेश्चन पेपर अटैच करना होगा, हैंड रिटन असाइनमेंट होना चाहिए। और उसके बाद से ये भी बोला गया है कि हर एक पेज के बॉटम में अपना नेम और एनरोलमेंट नंबर लिखना, ठीक है।
और इस तरीके से पीडीएफ फाइल बना के आप ऑनलाइन ही असाइनमेंट अपना सबमिट कर सकते हैं। लेकिन एक चीज बोल दिया गया है कि अगर आपने ऑलरेडी अपने Study Centre पे असाइनमेंट सबमिट कर दिया ऑफलाइन तो फिर आपको ऑनलाइन सबमिट करने की जरूरत नहीं है। और रीजनल सेंटर का जो ईमेल आईडी है RC Darbhanga at the rate IGNOU dot A C dot in, वहां पे कोई भी असाइनमेंट नहीं भेजना है, नहीं तो उसको, उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा। तो आपको इस गूगल फॉर्म से ही असाइनमेंट सबमिट करना होगा अगर आप ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट करना चाहते हो। तो बहुत सिंपल सा गूगल फॉर्म है, बस यहाँ पे अपना program code, enrolment number, name, course code, ये सभी चीज लिखना होगा। Study Centre का code, mobile number, email address, आपने अपने असाइनमेंट, अ, Study Centre पे सबमिट किया है या नहीं, तो यहाँ पे नो कर देना, उसके बाद से सबमिट करना, क्योंकि अगर सबमिट कर दिए होगे तो फिर गूगल फॉर्म से असाइनमेंट सबमिट करने की जरूरत ही नहीं है। और यहाँ पे link for uploading assignment in PDF format, यहाँ पे अटैच, अ, ऐड फाइल के ऊपर क्लिक करके अपना पीडीएफ फाइल को अटैच करना, उसके बाद से सबमिट कर देना। लेकिन अभी वेट कर लेना, क्योंकि यहाँ पे भी इन्होंने वन एमबी ही रखा है, ये डेफिनेटली इसको इंक्रीज किया जाएगा, उसके बाद से आप लोग सबमिट कर सकते हो। अभी बहुत टाइम मिलेगा, यहाँ पे भले तीस अप्रैल लिखा गया है लेकिन उसको थर्टी फर्स्ट मई तक एक्सटेंड किया जाएगा, ठीक है। तो ये, अ, नोटिफिकेशन रिलीज की गई थी। उसके बाद से Kolkata Regional Centre की तरफ से एक बहुत अच्छा नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। जितने भी ऑनलाइन क्लासेस कंडक्ट करवाए गए हैं उन सब का Video Lecture आप लोग को प्रोवाइड कर दिया गया है गूगल ड्राइव के माध्यम से, ठीक है। तो जितने भी अदर रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हैं उनके लिए भी फायदा होगा कि अगर उनका भी इसमें से कोई भी सब्जेक्ट है तो वो भी चेक कर सकते हैं। मैंने खुद भी, अ, इस गूगल ड्राइव को ओपन करके देखा है तो सभी लेक्चर का पूरा फाइल ही अपलोड किया गया है। I mean दो दो घंटा का, एक एक घंटा का लेक्चर है, सभी इसमें अपलोड किया गया है। तो जितने, अ, मास्टर डिग्री के स्टूडेंट हैं यहाँ पे एमसीए के, पीजीडीसीए के, अ, मास्टर डिग्री के, बीए साइकोलॉजी के, बीडीपी, एमकॉम, बहुत सारे प्रोग्राम के यहाँ पे लेक्चर अपलोड किए गए हैं। बस आप लोग ये जो गूगल फॉर्म का लिंक दिया गया है ना, इसके ऊपर आप लोग क्लिक करोगे, जैसे मान लो कोई मास्टर ऑफ साइकोलॉजी का स्टूडेंट है, यहाँ पे गूगल फॉर्म के ऊपर, अ, क्लिक करेगा, उसके बाद से यहाँ पे पीडीएफ, अ, सॉरी, अ, वीडियो का लेक्चर ही ओपन हो जा रहा है, ठीक है। तो आप इसको प्ले करके उसके बाद से या तो डाउनलोड कर सकते हो या फिर ऑनलाइन भी देख सकते हो, ठीक है। तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप लोग देख सकते हो। सो चाहे आप लोग जिस भी रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं, अगर आपके सब्जेक्ट कोड इस लिस्ट में मेंशन है तो आप इस लिस्ट को डाउनलोड करके Video Lecture देख लेना, ठीक है। उसके बाद से पटना Regional Centre की तरफ से B L I two to nine के लिए वाइवा का शेड्यूल जारी किया गया है। कल और परसों आप लोग का वाइवा कंडक्ट करवाया जाने वाला है। तो जो भी स्टूडेंट बी एल आई इस प्रोग्राम से बिलोंग करते हैं, B L I two to nine उनका पेपर है और पटना Regional Centre से बिलोंग करते हैं तो वो इस लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद से बेंगलोर Regional Centre की तरफ से जितने भी स्टूडेंट पीजीडीएचई यानी कि post graduate diploma in higher education program से बिलोंग करते हैं, उनका एक्सटेंडेड कॉन्टैक्ट प्रोग्राम ये भी ऑनलाइन मोड में कंडक्ट करवाया जाएगा 20 अप्रैल से 29 अप्रैल तक सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक। तो जो भी स्टूडेंट पीजीडीएचई प्रोग्राम से बिलोंग करते हैं वो इस नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं, इसमें सभी गाइडलाइंस दिया गया है, आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद से सीएफएन प्रोग्राम यानी कि certificate program in food nutrition के जितने भी स्टूडेंट हैं मदुराई Regional Centre से बिलोंग करते हैं, उनका असाइनमेंट तमिल वर्जन में अपलोड कर दिया गया है, तो इसको भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो अगर आप मदुराई Regional Centre से बिलोंग करते हैं और अगर आपका सीएफएन प्रोग्राम है तो। तो ये सब था इस वीडियो में। मैं आप लोग को IGNOU के Different Regional Centre की तरफ से और IGNOU की तरफ से जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन रिलीज की गई थी उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये सभी इंफॉर्मेशन यूजफुल लगा होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मैं अवेलेबल हूँ, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे भी आप लोग फॉलो कर सकते हो। और देखो अभी सिचुएशन बहुत खराब है, सभी चीज अभी बंद है और ऑनलाइन में सब कुछ अभी शिफ्ट हो रहा है, तो ऐसे में सभी इन्फॉर्मेशन आप लोग को टाइम टू टाइम पहुंचना जरूरी है, इसलिए आप लोग चैनल को पहली फुर्सत में सब्सक्राइब कर ले ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों से मिस ना हो। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.